आन प्रजेंट्स दादी मा की कहानियां बहुत समय पहले की बात है किसी काव में अक्डूराम नामक बहुत निर्दई और क्रूर सेट रहता था वो भगवान का परमभक्त था हे प्रभू आनंद दाता मुझे को यह बरदान दो सिर्फ मैं जीवत रहूं और सब को मार दो नाम मेरा हो प्रभू अकबार के हर पेज पर उद कर मैं बैठ जाऊं प्रिंसिपल की मेज पर अरे सिर्फ मैं चमकू प्रभू अकबार के हर पेज पर आराम से देटा रहूं भगवन मखमली की सेज पर जिसको चाहूं काट खाऊं बस यही बरदान दो सिर्फ मैं जीवत रहूं और सब को मार दो सेट का धरम करम में तो बहुत मन लगता लेकिन उसकी एक बहुत ही खराब आदत थी सेट जब भी किसी को पैसे देता अगर उसे पैसे बापस करने में जरा भी देरी हो जाए तो वह उसके सरीर का एक भाग निकाल लेता था सेट अखडू राम की यह बाग दूर दूर तक फैल गी और उसे को भी पैसे मांगने नहीं आता था लेकिन एक बार सेट के पास रामू नाम का लड़का आया राम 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 भगवान जूटना बढ़ाए रामू भाया तुमारा यहां कैसे आना हुआ सेट जी मुझे आपसे दसेजार रुपए चाहिए आज बड़े दनों के बाद किसी मुर्गे की गरदन अखडू राम की मुठ्छी में आई है सेट जी आप क्या सोच रहे हैं किरपया मुझे दसेजार रुपए दे दिजिए अगवान जूट ना बुलाए रामु भाया मैं कुछ नहीं सोच रहा था मैं तुम्हें दसेजार रुपए दो दे दूँगा लेकिन लेकिन क्या सेट जी अगवान जूट ना बुलाए रामु भाया लेकिन इसके मदले में मुझे कुछ चाहिए हाँ हाँ ठीक है शेट जी आपको ब्याच चाहिए तो मैं आपको ब्याच दूगा बागवान जूब नमलाई बाया ब्याच तुम्हें नुगाई लेकिन अगर तुम्हें पैसे बापस करने में एक गंटे की भी देरी हुई तो मैं तुम्हें से बापस करने में एक गंटे की भी देरी कर दी तो मैं तुम्हें मेरी सब्त मंजूर है तो तो मुझे से पैसे लो, परना तुम या से जा सकते हो क्या करें, शेट तो मानी नहीं रहा, लेकिन मुझे भी तो पैसु की जाया जरूरत है मगवान जूट ना बुलाए रामू भाया, क्या सोच रहे हो नहीं नहीं कुछ नहीं सोच रहा था, आप मुझे 10,000 रुपए दे दीजिए अगर मुझे पैसे बापस करने में नेक भी देरी हुई, तो आप मेरे श्रील का एक क्लो मास ले लेना ठीक है, ये लो 10,000 रुपए और फिर रामू रुपए लेकर बहां से चला गया रामू को रुपए बापस करने में एक दिन की देरी हो गई, इसलिए हुए सेट के पास दुगने रुपए लेकर आया रामू को देख करकडू राम कहता है बगवान जूट ना बढ़ाय रामू भाया, जितनी तुमारी उमर है, उससे ज़्यादा तो हमारी कमर है मैंने तो तुमसे पहले ही कहा था, कि तुम पैसे समय पर वापस नहीं कर पाऊगे माफ कीजिएगा सेट जी, मेरी बहुत कुछों के बाद भी आपको पैसे वापस करने में एक दिन की देरी हो गई इसलिए मैं आपके लिए दुगने रुपए लेकर आया हूँ बहुआ जूट न बुढ़ाय रामु भाया, अब मैं तुमारे ये रुपए नहीं लूँगा तन्बा सेट जी, आप तो बहुती अच्छे व्यक्ति हैं, अच्छा तो अब मैं चलता हूँ रामु भाया, कहां चल दिये? कहां चल दिये मतलब? मैं तो अपने घर जा रहा था मेरे कहने का मतलब ये नहीं था रामु भाया तो फिर क्या मतलब था आपका? आपको रुपए नहीं चाहिए तो क्या चाहिए? बागवान जूट न बड़ा है रामु भाया, लगता है तुम हमारी सत्थ भूल गए हो कैसी सर्थ शेट जी? सर्थ ये थी कि अगर तुम्हें दसजार रुपए बापस करने में एक घंटे की भी देरी होई तो तुम मुझे अपने सरीर का एक क्रो मास दोगे और रामु भाया, तुमने तुम्हें भी बोला था, अब तो तुम्हें एक दिन की देरी हो गई है जी हाँ सेट जी, मैं मानता हूँ कि मुझे पैसे आपस करने में एक दिन की देरी हो गई इसलिए मैं आपसे कहतो रहा हूँ कि मेरी बहुत कोश्चों के बाद भी मुझे पैसे वापिस करने में एक दिन की देरी हो गई इसलिए मैं आपके लिए दुगने रुपए लेकर आया हूँ आप इन रुपयों को रख लीजिए और मुझे जाने दीजिए बगवान जूब नवड़ाय रामु वाया तुम तो ऐसे कर रहे हो जैसे मैंने तुमें बंदी बना लिया हो बस तुम अपनी सल्ट के मुताबिक एक रुप मास दे दो और यहां से जाओ शेट जी अगर आपको लगता है कि मुझे पैसे वापिस करने में ज्यादा देरी हो गई है तो आप मुझे से दुगने पैसे के साथ ब्याज भी ले सकते हैं मुझे ब्याज नहीं चाहिए शेट जी आप मुझे बीफ यार रुपे के भी दुगने ले ले जीए मुझे दुगने पैसे नहीं मुझे तो केबल तुमारे शरीर का मास चाहिए इस प्रिकार रामू और अकडूराम बहुत देर तक बैस करते रहे गाउं के बहुत से लोग बहाँ पर इखटे हो गए गाउंवालों ने सेट को बहुत समझाया लेकिन सेट अपनी जिद्ध पर अडिक रहा तो गाउंवाले ने सोचा कि ये दोनों हमारी बात नहीं मान रहे हैं क्यों ना इन दोनों को महराज क्रिस्म देव के दरवार में बेर दिया जाए अरे अकडूराम अगर ये लड़का तुमारी बात नहीं मान रहा तो तुम इसको महराज के दरबार में क्यों नहीं देके जाते तुम ठीक कह रहे हो मैं इस रड़के को महराज के पास लेके जाओंगा वैसे भी मुझे इस रड़के के मास जी मतलब है पैसे से थोड़ी हाँ हाँ चलो मैं भी देखता हूँ कि महाराज तुमको मेरा मास कैसे देते हैं मैं फिर भी कह रहा हूँ दोने रुपए लेना हो तो लेलो वाँ जूट न बुला है रामु भाया आज तक अकडुराम ने जो सोचा है तो किया है और अकडुराम के किसे दो दूर दूर तक फैले हूए है महाराज भी मेरे पच्च में ही फैजरा सुनाएंगे कहीं ऐसा ना हो कि महाराज ये शकडुराम को मेरा मास देने का आदेश देदे इस प्रिकार बो दोनों बाते करते करते महाराज किर संदेव के दर्वार में चले गए लेकिन रामू डरा हुआ था फिर दोनों ने एक साथ मिलकर महाराज किर संदेव को प्रेडाम किया महाराज की जैँ हो आईए आईए शेट अकड़ू राम, आपका दरवार में स्वाकत है जूटना बुलाए महाराज, आपका बहुत बहुत धन्दवाद ठीक है, तुम ये बताओ तुमने दरवार में आने का कष्ट क्यों किया बगवान जूटना बुलाए महाराज आपकी दया से कोई दिक्कत नहीं है बस एक छोटी सी समस्या देकर आपके पास आया हूँ तुमको कौन दी समस्यान पढ़ी अगरूराम तुम गाउबालों के लिए बैसे भी तुम एक समस्या ही हो क्या कहा महाराज आपने कुछ नहीं कुछ नहीं तुम बताओ तो तुमको कौन दी समस्यान पढ़ी है और ये तुम्हारे साथ में लड़का का होना है बगवान जूटना बुलाए महाराज समस्या तो ये लड़का ही है मतलब मैं कुछ समझा नहीं बगवान जूटना बोलाए महाराज मैं आपको सब बताता हूँ इस लड़के ने मुझे 10,000 रुपए मांगे लेकिन मैंने रुपए देने से पहले एक सर्थ रखी कि अगर तुम्हें रुपए बापस करने में एक गंटे की भी देरी हो गई तो मैं तुम्हारी सरीर का एक कि बेट फच कह रहा है मैंने मास देने के लिए हां के दिया था क्यूंकि मुझे लगा कि मैं इसको समय पर पैसे वापस कर दूंगा लेकिन मेरी बहुत कोश्चों के बाद भी मुझे रुपए वापस करने में एक दिन की देरी हो गई इसलिए मैं इनके लिए दुगने दे रहा है तो तुमको उसे ले लेना चाहिए इसमें तुम्हारा फैदा ही तुग है भगवान जूट ना बदाए माहराज मैंने इस लड़के से पहले भी कहा था कि मुझे दूगने रुप्यों का ब्याज नहीं चाहिए और आपसे भी कह रहा हूं माहराज मुझे तब राजा ने इस समस्या का दायुत मंत्री को सौप दिया अरे मंत्री जी अब इस समस्या का समादान आप ही निकाल गए तो जो आग गया महराज हाँ तो अख्डू राम तुम्हें पैसे और सोले की मुद्राय नहीं चाहिए नहीं नहीं मैं कित्ती बार बोलूं तुम लेकिन तुम को भी एक सर्त माननी बढ़ेगी जरूर जरूर न वंयरी सर्तί जरूर मानूँगा लेकिन तुम पहले मेरी सर्त सुनतो लो उसके बार बोलना ख्यों बोलिए अपकी सर्त क्या है तो सनो अकडूराम जब तुम इस लिड़के के शरीर का मास लोगे तो खून की एक भून भी नहीं गिरनी चाहिए ये मंतरी पागल हो गया है क्या आज चक अकडूराम ने सारे गावबालों को पकरा बनाया ये मंतरी तो अकडूराम को ही पकरा बना रहा है क्या सोच रहे हो अकडू राम भगवान जूट ना बलाए अरे मंतरी जी जब मैं मास लूँगा तो खून निकलना तो सवाव एकसी बात है नहीं अकडू राम तुमने शर्मास लेने की बात कही थी और मास लेते समय खून की एक भून भी गिर गई तो तुमको अपने सारी संपत्ती रामू को देनी होगी अरे मंतरी जी ये कैसे संभव है तुम कर सकते हो अकडू राम कैसे मंतरी जी जब तुमें श्रेड़के के दिये हुए दुगने रुपई छोड़ सकते हो महराज की दी हुई एक लाग सोने की मुद्राय छोड़ सकते हो तो मास लेते समय खून क्यों नहीं छोड़ सकते और हाँ अगर तुमने रामू के शरीर का एक कलो मास नहीं लिया तो तुमें उसे अपनी आदी संपत्ती देनी होगी अगर मैं मास लोगा तो खून तो निकले गाई और अगर खून निकल गया तो मुझे रामू को अपनी सारी संपत्ती देनी पड़ेगी ऐसा करता हूँ मैं रामू का मास नहीं देता हूँ कम से कम मेरी आदी संपत्ती तो बच जाएगी क्या सोच रहे हैं यो अकडू राम कुछ नहीं बगवान जूट ना मलाए मंत्री जी मैं समझ किया आपकी बात अब मुझे रामू का मास नहीं चाहिए और मैं अपनी आदी संपत्ती भी रामू को देने के लिए तयार हूँ ठीक है लेकिन अगर तुमने ऐशा दोवारा किया तो तुम्हें फांशी की से रहा हो जाएगी अरे बाव मंत्री जी आपने तो इस जटिल समस्या का बड़ी सरलता से समाधान निकाल दिया और मिस्टेट लड़के से माफि मांगकर और अपनी आदी संपती उसके नाम करकर बहां से चला जाता है और महारा स्टेट को देने वाली एक लाग सोने की मुत्राय मंत्री को दे देते हैं तो देखा दोस्तों हमें किसी की मज़ूरी का फैदा नहीं उठाना चाहिए आप हो देल से देल जाए आले बाद